तो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास एम आई रेडमी का मोबाइल है और वो ऑटोमेटिक जो है चलाते जैसे ही आप अपने मोबाइल को यूज़ कर रहे होते हैं वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। अगर आपके पास भी ऑटोमेटिक ऑफ होने की ये प्रॉब्लम आपके रेडमी के मोबाइल के अंदर आ रही है तो आज की वीडियो आपके लिए ही है। यहाँ पर बताने वाला हूँ कैसे इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं आप। यहाँ पर तीन से चार मैं सोल्यूशन बताऊंगा इस प्रॉब्लम के बारे में, तो आप उनको अप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे आपकी जो प्रॉब्लम है ऑटोमेटिक ऑफ होने की वो सॉल्व हो जाएगी। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो आपकी आज सोल्यूशन मिलने वाला है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, अगर आपका मोबाइल ऑटोमेटिक ऑन ऑफ हो जाता है तो यहाँ पर सबसे पहले आपको काम करना होगा, आपको आना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग में। जैसे ही आप अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाएंगे, सेटिंग में आने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर सिस्टम ऐप अपडेटर है, इस पर आइएगा। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर सबसे पहले एप्लीकेशन देखने को मिल रही है आपको सिक्योरिटी। जो ये एप्लीकेशन है आपको इसको ज़रूर से अपडेट कर लेना होगा गाइस। देख सकते हैं मुझे अपडेट आया हुआ है। अब जैसे ही मैं इस एप्लीकेशन को यहाँ से अपडेट कर लूँगा, आप देखेंगे जो आपका मोबाइल ऑटोमेटिक ऑफ हो जा रहा था वो ऑटोमेटिक ऑफ होना बंद हो जाएगा। सबसे पहले इसको अपडेट ज़रूर कर लें। और सेकेंड जो एप्लीकेशन है वो क्या है, आपको यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ। ये है सिस्टम लॉन्चर। ये देख सकते हैं सिस्टम लॉन्चर, ये भी अपडेट मांग रहा होगा आपके एम आई के मोबाइल में, तो इसको भी आप अपडेट ज़रूर कर लें। जैसे आप, आप इन दोनों को अपडेट कर लेंगे, आप देखेंगे जो आपकी ये ऑफ होने की, ऑटोमेटिक ऑफ होने की प्रॉब्लम है आपके रेडमी के मोबाइल में, वो यहाँ से दूर हो जाएगी। आपको फिर से ये प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी, फिर आपका मोबाइल ऑफ नहीं होगा। सिक्योरिटी और सिस्टम अप लॉन्चर, इन दोनों को अप टू डेट रखें, तो ये काम आपको ज़रूर से कर लेना होगा। तो यहाँ पर ये काम करने के बाद आपको आना है बैक। अब बैक आने के बाद थर्ड काम क्या करना है गाइज, आपके मोबाइल में कई बार आप करते क्या है, कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं किसी भी ब्राउज़र में जाकर। यहाँ पर अपने प्ले स्टोर से इंस्टॉल नहीं करते हैं, क्योंकि प्ले स्टोर में जो भी एप्लीकेशंस होती हैं वो सेफ होती हैं आपके मोबाइल के लिए, तो यहाँ पर घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया है ब्राउज़र से, किसी भी ब्राउज़र से, तो यहाँ पर उस थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को आपको अनइंस्टॉल कर देना होगा। जैसे आप उसको अनइंस्टॉल करेंगे, अब आपको देखना होगा अपने मोबाइल को थोड़े टाइम के लिए यूज़ करके कि आपका मोबाइल जो है अब बंद होता है या नहीं होता है। अब आपका बंद मोबाइल बंद होना जैसे बंद हो जाता था अब नहीं हो रहा है, तो आप समझ जाइएगा कि वो जो प्रॉब्लम थी वो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की वजह से थी। अब उन एप्लीकेशंस को आपको अपने मोबाइल में इंस्टॉल नहीं करना है, तो ये काम आपको ज़रूर से कर लेना होगा गाइज। अब उसके बाद आपको क्या करना है, अब उसके बाद आपको आना है अपने मोबाइल की सेटिंग में, और यहाँ पर आपको चेक करना है आपके मोबाइल की जो स्टोरेज होती है वो खाली है या भरी हुई है। अब आपको देखना है, यहाँ पर देख सकते हैं मेरे मोबाइल में स्पेस कितना है, सिक्सटी फोर जी बी। तो यहाँ पर कम से कम सात जी बी अवेलेबल है। कम से कम पाँच से दस जी बी कम से कम खाली होना ज़रूरी है आपके मोबाइल का जो स्टोरेज है तभी वो जो है लोड ज़्यादा पड़ता है। कई बार जैसे स्टोरेज आपकी फुल होती है तो मोबाइल पे ज़्यादा लोड पड़ता है तो ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है। तो इसलिए स्टोरेज को भी खाली रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये काम भी आपको ज़रूर से कर लेना होगा। एंड उसके बाद फाइनल काम आपको करना है, आपको करना है अपने मोबाइल को रिबूट। वो आप कैसे कर सकते हैं, अपने मोबाइल का जो है रिबूट जैसे पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन दबा के रखेंगे तो आपको रिबूट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आप जैसे ही आप रिबूट करेंगे तो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.